हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Safalta Ka Adda पर। और आज है 9 January 2021। आइए देखते हैं आज की Current Affairs का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, जस्टिस हिमा कोहली ने किस राज्य के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है? यानी कि चीफ जस्टिस यानी कि मुख्य न्यायाधीश के रूप में ये किस राज्य के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो जस्टिस हिमा कोहली ने, इन्होंने शपथ ली है तेलंगाना के चीफ जस्टिस के रूप में। किसके रूप में? मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। अब बात अगर तेलंगाना राज्य की करें, क्योंकि तेलंगाना जो है, अगर आप पहुंच जाएं उस समय जिस समय जम्मू कश्मीर भारत का राज्य था, ना कि केंद्र शासित प्रदेश, यानी कि राज्य आज भी आज केंद्र शासित प्रदेश है। जब तक वहां से धारा 370 को नहीं हटाया गया था, उस समय भारत का एक नया राज्य भारत के अंदर बनाया गया था, भारत का 29वां राज्य, आपको याद, नाम याद रखना है, 29वां भारत के अंदर एक नया राज्य बनाया गया था, क्या? तेलंगाना। और कब बना था? पहले तेलंगाना के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। दो जून, 2 जून 2014 को इसका गठन हुआ था भारत के उस समय 29वें राज्य के रूप में। और इसे जो काटकर जो बन, विभाजित करके जो बनाया गया था वो बनाया गया था आंध्र प्रदेश में से। किस में से? आंध्र प्रदेश में से विभाजित करके आंध्र प्रदेश से अलग करके एक नया राज्य बनाया गया था, क्या? तेलंगाना। उस समय यूपीए की सरकार थी, जैसे कि वर्तमान में एनडीए की सरकार है, और 2 जून 2014 को इसका गठन हुआ था। तो अगर परीक्षा के अंदर क्वेश्चन पूछा जाए कि तेलंगाना का गठन कब हुआ, तो गठन आपको याद रखना है 2 जून 2014। अच्छा, तेलंगाना की अगर राजधानी की बात हम करें तो राजधानी जो है यहाँ की, राजधानी है यहाँ की हैदराबाद। क्या है? हैदराबाद। अब कुछ स्टूडेंट कहेंगे कि हैदराबाद आंध्र प्रदेश की राजधानी थी। बिल्कुल, ये आंध्र प्रदेश की राजधानी थी, लेकिन जिस समय इसका विभाजन हुआ तो हैदराबाद वाला जो हिस्सा था, यानी कि जो हैदराबाद सिटी, जो हैदराबाद जो क्षेत्र था, वो आ गया था किसके अंदर? जो नया राज्य बनाया गया था तेलंगाना। तो जाहिर सी बात है इसकी राजधानी तो यही रहनी थी, हैदराबाद ही। हाँ, ये ज़रूर है कि आंध्र प्रदेश की राजधानी चेंज हुई है। आंध्र प्रदेश की राजधानी उस समय बना दी गई थी फिर अलग से अमरावती। क्या? अमरावती। लेकिन यहाँ से एक बात और याद रखनी है, आंध्र प्रदेश भारत का एक ऐसा राज्य है जिसकी 3 राजधानी है। कितनी है? 3 कैपिटल्स हैं इसकी। किसकी? आंध्र प्रदेश की। और आंध्र प्रदेश की 3 राजधानी है अमरावती, कुरनूल और विशाखापट्टनम। जब आंध्र प्रदेश का कभी क्वेश्चन आएगा तो आंध्र प्रदेश के बारे में पढ़ेंगे, तब इनके बारे में आपको विस्तार से बता दिया जाएगा। और जो स्टूडेंट शुरुआत से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जब तक जब भी क्वेश्चन आता है आंध्र प्रदेश से संबंधित, तो 3 राजधानी क्यों है, कैसे बनी, क्या इनको लेकर विवाद हुआ और तीनों राजधानियाँ क्या क्या काम करती है, सब वहाँ पर आपको कवर करा दिया जाता है। आइए अब अपने क्वेश्चन की ओर देखते हैं। तो तेलंगाना की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, राजधानी के ऊपर हमने चर्चा कर ली। बात अगर मुख्यमंत्री करें यानी कि चीफ मिनिस्टर ऑफ तेलंगाना, तो इनका नाम है के चंद्रशेखर राव। कौन है? के चंद्रशेखर राव तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं। अगर बात राज्यपाल की करें यानी गवर्नर की, तो ये तमिलिसाई सौंदरराजन। कौन? तमिलिसाई सौंदरराजन है यहाँ के राज्यपाल। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, लेकिन उससे पहले यहाँ के जो नए विकल्प हमें दिए गए हैं उनके ऊपर भी थोड़ी चर्चा करते हैं। गुजरात की अगर हम बात करें तो गुजरात, यहाँ की राजधानी है गांधीनगर, ये बात आपको याद रखनी है। क्या है? गांधीनगर यहाँ की कैपिटल है। और इस राज्य के अंदर बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। और यहाँ के जो सीएम है उनका नाम है विजय रूपाणी। क्या है? विजय रूपाणी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं।
अच्छा, अगर बात हम यहाँ कर जो गुजरात है, गुजरात के हम गवर्नर के बारे में करें, यानी कि यहाँ के जो राज्यपाल हैं वो कौन है, तो यहाँ के राज्यपाल हैं उनका नाम है आचार्य देवव्रत। कौन है? आचार्य देवव्रत राज्यपाल हैं। कहाँ के राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत? गुजरात राज्य के। यहाँ पर एक और विकल्प है, यहाँ पर नीचे मध्य प्रदेश, यहाँ की बात कर लेते हैं। तो मध्य प्रदेश जो है यहाँ की राजधानी कैपिटल है यहाँ की भोपाल, और इस राज्य के अंदर भी बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है शिवराज सिंह चौहान। क्या है? शिवराज सिंह चौहान। और यहाँ के अगर हम राज्यपाल के बारे में बात करें यानी governor of MP, governor of Madhya Pradesh, तो वो हैं आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल से एक बात और आपको याद रखनी है, आनंदीबेन पटेल एमपी के साथ साथ आनंदीबेन पटेल, यहाँ पर मात्रा आएगी आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल एमपी के साथ साथ यूपी की भी राज्यपाल हैं। एक व्यक्ति दो राज्यों का राज्यपाल कैसे रह सकता है, चाहे हम आनंदीबेन पटेल की बात करें या फिर हम बात करें भगत सिंह कोश्यारी की, जो कि महाराष्ट्र और गोवा दोनों राज्यों के राज्यपाल हैं। तो इनके बारे में एक अलग से क्लास ली गई है, आप वहाँ पर जाकर ये सभी चीज़ें अपनी क्लियर कर सकते हैं कि एक व्यक्ति दो राज्यों का राज्यपाल कैसे। साथ ही साथ उस क्लास के अंदर यही बताया गया है कि जम्मू कश्मीर राज्य के अंदर अब राज्यपाल क्यों नहीं बनते और वहाँ के अंतिम राज्यपाल कौन थे। तो ये सारी चीज़ें आप किसी भी लेवल की तैयारी कर रहे हो, कांस्टेबल से लेकर यूपीएससी तक, Lekhpal हो आपका, SSC हो, कोई सा भी एग्जाम हो, रेलवे हो, तो आप वहाँ पर ये आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप वहाँ पर जाकर इस क्लास को एक बार ज़रूर ले लें। अगला क्वेश्चन है हमारा मराठी पत्रकारिता दिवस। तो मराठी पत्रकारिता दिवस कब मनाया जाता है? तो मराठी पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 6 जनवरी को। कब मनाया जाता है? 6 जनवरी को मराठी पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा अग्नि सुरक्षा उपायों पर जागरूकता लाने के लिए देश में अपनी तरह का पहला फायर पार्क कहाँ उद्घाटन हुआ है? यानी कि देश के देश के अंदर अपनी तरह के पहले फायर पार्क का उद्घाटन कहाँ किया गया है और ये किसने किया है? तो अग्नि सुरक्षा, अग्नि सुरक्षा आप समझते होंगे, ये दमकल आग विभाग, आग को आप समझ जाइए, अग्नि आग दमकल विभाग, अग्नि सुरक्षा उपायों पर, यानी कि इसके प्रति जो इसके उपाय हैं अग्नि सुरक्षा के, इसके प्रति जागरूकता लाने के लिए, जागरूकता लाने के लिए देश में अपनी तरह के पहले फायर पार्क का उद्घाटन किसने किया है? कुछ स्टूडेंट क्वेश्चन को नहीं समझना, पहले क्वेश्चन को गौर के साथ पढ़ा करो, ध्यान के साथ, फिर उसे समझा करो और उसके बाद आकर अपने आंसर पर आएगा, क्योंकि क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, डायरेक्ट आंसर पर जाना इतना ज़रूरी नहीं कि जितना पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना ज़रूरी है। तो अपनी तरह के पहले फायर पार्क का उद्घाटन किया है, ये क्या है? नवीन पटनायक ने। किसने किया है? नवीन पटनायक ने किया है। और नवीन पटनायक कौन है? ये ओडिशा के सीएम हैं, यानी कि ओडिशा के मुख्यमंत्री हैं। ओडिशा की अगर बात करें तो ओडिशा जो है यहाँ की राजधानी कैपिटल यहाँ की भुवनेश्वर है और यहाँ के राज्यपाल हैं ओडिशा के गणेशी लाल। कौन है? गणेशी लाल। बात अगर यहाँ पर अन्य विकल्पों की करें, योगी आदित्यनाथ के बारे में बात करें तो ये भी बीजेपी यानी कि भारतीय जनता पार्टी से हैं और यहाँ पर ये यूपी के सीएम है और यूपी के अंदर भी बीजेपी की यानी कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। और अगर यूपी की बात करें तो यहाँ की राजधानी लखनऊ है। क्या है? लखनऊ यहाँ की राजधानी है। और जैसे कि हमने अब आपको भी राज्यपाल के बारे में ऊपर पढ़कर आए हैं, एमपी, जब हम एमपी की बात करें तो एमपी की जो राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल, तो आनंदीबेन पटेल ही यूपी की भी राज्यपाल है। और लखनऊ से एक बात और याद रखनी, लखनऊ से दो या तीन क्वेश्चन परीक्षाओं के अंदर पूछ लिए जाते हैं, वो क्वेश्चन अगर आप चाहें तो नोट कर लें, नहीं तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि नवाबों का शहर किसे कहा जाता है, तो नवाबों का शहर लखनऊ कहा जाता है। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि लखनऊ कौन सी नदी के किनारे स्थित है, तो आपको याद रखना है लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। और साथ ही साथ एक बात और याद रखें, जो उत्तर प्रदेश का हाई कोर्ट है, इलाहाबाद हाई कोर्ट, उसकी जो खंडपीठ है, जो उसकी शाखा है, वो भी लखनऊ में ही स्थित है। अन्य विकल्प की अगर हम बात करें, यहाँ पर अशोक गहलोत का नाम दिया गया है, ये आईएनसी यानी कि Indian National Congress Congress party से हैं। और ये जो सीएम है, ये सीएम है राजस्थान के, ये बात भी आपको याद रखनी है। और राजस्थान कैपिटल यानी कि यहाँ की राजधानी क्या है, जयपुर यहाँ की राजधानी है। और यहाँ पर राजस्थान के अंदर किसकी सरकार है, कांग्रेस पार्टी की, और ये मुख्यमंत्री हैं राजस्थान के। राजस्थान से एक क्वेश्चन अगर परीक्षा के अंदर पूछ लिया जाए कि राजस्थान किस देश के साथ अपनी सीमा बनाता है, तो आपको याद रखना है राजस्थान पाकिस्तान के साथ अपनी सीमा बनाता है। किसके साथ? पाकिस्तान के साथ। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारा, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के रूप में भारत का कितने साल का कार्यकाल 4 जनवरी 2021 से शुरू हो गया है? हमारा देश भारत हाल ही में अस्थायी सदस्य बना है किसका? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का, यानी कि जिसे यूएनएससी भी कहा जाता है। तो यूएनएससी का अस्थायी सदस्य बना है कौन? भारत। 4 जनवरी 2021 से इसका कार्यकाल शुरू हुआ है। ये कितने साल के लिए बना है? ये बना है दो साल के लिए। कितने साल के लिए? दो वर्ष के लिए बना है यूएनएससी का अस्थायी सदस्य। यूएनएससी क्या है? इसको कहते हैं हिंदी के अंदर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद। संयुक्त राष्ट्र संघ इसका नाम आपने सुना होगा, यानी कि यूएनओ का, यानी कि यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन का। इसके बारे में ज़्यादा विस्तार से जानना चाहते हैं आप, क्योंकि जानना भी ज़रूरी है। इसके क्वेश्चन, कई क्वेश्चन भी परीक्षाओं के अंदर पूछ लिए जाते हैं। इसकी भी चैनल पर क्लास मौजूद है, आप जाकर इसकी क्लास आपको कुछ काफ़ी महीने पहले ली गई थी, तो क्लास इसके विस्तार से इसके अंदर सब समझाया गया कि कितनी इसकी आधिकारिक भाषाएं हैं, कौन कब इसका महासचिव रहा, क्यों इसकी स्थापना की गई इस संगठन की, कौन कौन इसके सदस्य हैं, ये सब बातें वहाँ पर कवर की गई हैं। उसके अलावा और भी ज़्यादा विस्तार से बताया गया है, तो जाकर इस क्लास को आप ज़रूर ले लें। थोड़ा आपको चैनल में जाकर आप वीडियो में जाएंगे तो नीचे जाकर इसकी क्लास आपको ज़रूर मिल जाएगी। अच्छा, बात कर रहे हैं आपसे यूएनएससी के बारे में। यूएनएससी जो है इसका पूरा नाम क्या है? तो यूएनएससी का पूरा नाम है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। क्या? United nation security council. अच्छा, बात अगर स्थापना करें, इसकी स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। कहाँ पर? न्यूयॉर्क में मैनहट्टन द्वीप पर। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रवासी भारतीय दिवस ये मनाया जाता है 9 जनवरी को। कब मनाया जाता है? 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कोरोना महामारी के बीच दक्षिण कोरिया और किस देश ने संयुक्त रूप से वायुसेना का अभ्यास किया है? संयुक्त रूप से वायुसेना अभ्यास क्या है, किस किस ने किया है? कोरोना महामारी तो चल ही रही है, दक्षिण कोरिया और अमेरिका ने। तो दक्षिण कोरिया और अमेरिका ने वायुसेना अभ्यास किया है संयुक्त रूप से। अगला क्वेश्चन है हमारा, लेकिन उस पर जाने से पहले अमेरिका के बारे में अगर हम जानें तो अमेरिका की जो राजधानी है उसका नाम है वाशिंगटन डीसी।
क्या है? वाशिंगटन डीसी यहाँ की कैपिटल है। अगर बात यहाँ पर अन्य विकल्प की हम करें, यानी कि अफगानिस्तान की अगर हम बात करें तो यहाँ की जो राजधानी है उसका नाम है काबुल। ये बात भी आपको याद रखनी है। क्या है? काबुल यहाँ की राजधानी है। कहाँ की राजधानी है काबुल? अफगानिस्तान की। और अशरफ गनी है यहाँ के प्रेसिडेंट, यानी कि ये यहाँ के राष्ट्रपति हैं। कहाँ के? अशरफ गनी अफगानिस्तान के। चीन की अगर हम बात करें, चीन भी हमारा पड़ोसी देश है और यहाँ पर विकल्प में तो चीन है ही। तो चीन की अगर हम बात करें तो यहाँ की जो कैपिटल है, यहाँ की जो राजधानी है उसका नाम है बीजिंग। और अगर हम यहाँ की करेंसी की बात करें तो करेंसी क्या है यहाँ की? करेंसी है यहाँ की चीन की रेनमिनबी। क्या है? रेनमिनबी चाइना की करेंसी है। और अगर हम बात करें रेनमिनबी, बात अगर हम करें यहाँ के राष्ट्रपति के बारे में तो यहाँ के राष्ट्रपति का नाम है शी जिनपिंग। क्या है? शी जिनपिंग यहाँ के राष्ट्रपति हैं। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ब्लूमबर्ग की तरफ से जारी अरबपतियों की सूची में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए? जो ब्लूमबर्ग की तरफ से हाल ही में जो सूची जारी की गई है उसमें अरबपतियों की सूची के अंदर सबसे अमीर व्यक्ति हाल ही में बन गए हैं एलोन मस्क। कौन बन गए हैं? Elon Musk. अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्र सरकार ने लद्दाख में सिंधु नदी पर 144 मेगावाट की कितनी विद्युत जल परियोजना को मंजूरी दी है? केंद्र सरकार ने दी, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने लद्दाख के अंदर जो सिंधु नदी पर 144 मेगावाट की कितनी जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दी है? तो कुल मिलाकर आठ जल विद्युत परियोजनाओं को मंजूरी दी गई है। कितनी? आठ। बात लद्दाख के अंदर दी है। लद्दाख की अगर बात करें तो लद्दाख की दो राजधानियां हैं, लेह एवं कारगिल। नया राज्य बना है, नया केंद्र शासित प्रदेश है। जम्मू और कश्मीर में से इसको विभाजित करके एक नया राज्य बनाया गया था, जिस समय जम्मू कश्मीर को बांटा गया। तो जम्मू कश्मीर में से इसको विभाजित करके बनाया गया लेह एवं कारगिल। बात उपराज्यपाल की करें यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर की लद्दाख के, तो यहाँ के उपराज्यपाल है राधा कृष्ण माथुर। कौन है? राधा कृष्ण माथुर। अगला क्वेश्चन हमारा, केंद्र सरकार ने वित्त वर्ष 2020 में जीडीपी की विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो अनुमान लगाया है 2020 की, यहाँ पर जो यहाँ पर एक यहाँ पर थोड़ी सी जो मिस्टेक हो रही है, अगर आप इसे सही इसे आप सही कर लें यहाँ पर, तो यहाँ पर जो केंद्र सरकार ने यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो अनुमान लगाया है इसमें 2020 के बाद में 21 छूट रहा है, तो 2000 यहाँ पर 20 और 2021 की बात हो रही है, तो 2020-21 में जो जीडीपी की विकास दर रहने का केंद्र सरकार ने अनुमान लगाया है वो लगाया है सात दशमलव सात परसेंट, यानी कि सात प्रतिशत सात पॉइंट सात परसेंट के अनुमान लगाया है केंद्र सरकार ने। अगला क्वेश्चन है हमारा, केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर के विकास के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो जम्मू कश्मीर के डेवलपमेंट के लिए केंद्र सरकार ने यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने कितने रुपए की मंजूरी दी है? ये दी है अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए की मंजूरी। अभी केंद्र सरकार ने यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनेक कई राज्यों को लगभग काफ़ी मतलब बजट दिया है, सबको अलग अलग एक इकट्ठा बजट जारी किया था। उसके अंदर अगर जम्मू कश्मीर की बात करें, जम्मू कश्मीर को जो मंजूरी दी है वो दी गई है अट्ठाईस चार सौ करोड़ रुपए की, अट्ठाईस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। तो जम्मू कश्मीर राज्य की अगर हम बात करें तो यहाँ के जो उपराज्यपाल हैं वह है मनोज सिन्हा। कौन है? मनोज सिन्हा। आज की जो हमारी Current_Affairs है यहाँ पे समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अभी तक आपने हमारे चैनल Safalta Ka Adda सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जरूर सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, यानी कि पूरी तरीके से सब्सक्राइब जरूर करें। पूरी तरीके से सब्सक्राइब करने से आपको क्या फ़ायदा होगा, जो भी हमारी वीडियो आएगी, जो भी नोटिफिकेशन आएगा, उसकी जो भी क्लास आएगी उसके सबसे पहले नोटिफिकेशन, उसकी सूचना सबसे पहले आपको मिलेगी। तो इसलिए पूरी तरीके से सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें।